हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सभी का चैनल तेज ट्यूब पे आज इस वीडियो में हम आप सभी के स्वयम के महत्वपूर्ण बहुवेकलपी प्रशन स्वयम के इन्पॉर्टन्ट मुल्टिपल चो इस क्वेस्टन के डिसकॉशन को करेंगे इस वीडियो म चलिए शुरू करते हैं आपकी डिसकॉशन के साथ आप सभी वीडियो को लाइक करें वीडियो को लाइक करना जरूरी है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को भी प्रेस करें सब्सक्राइब करना बिलकुल मुफ्थ है त 508, 509 और 5010 के लिए काफी कुछ upload किया है और पहले भी हमने पहले समेस्टर के लिए भी काफी वीडियोज अपलोड किये है seated की तियारी के लिए और dealet की तियारी के लिए आप सभी अपने सर को follow कीजिए और टेट परिक्षाओं की तियारी के लिए हमें फॉलो कीजिए टेज ट्यूब गिल्ड पे तो चलिए शुरू करते हैं हमारे discussion के साथ साथ ही साथ आप सभी ने कहा था कि सर हमें whatsapp group में भी add कीजिए नीचे आप सभी को whatsapp groups के link मिलेंगे जाए link पे click कीजिए और सीधा हमारे whatsapp group से आप जूड सकते हैं शुरू करते हैं सबसे पहले प्रशने के साथ सबसे पहला प्रशन आप सभी के screen पे है प्रशन आप सभी देखें which one of the following is not a part of the provisions of health services निमनलेखित में से कौन स्वास्थ सेवाओं के प्रावधानों का हिस्सा नहीं है इसका सही उत्तर क्या होगा पहला option है regular physical check-up नियमिच सारे रिक जांच दूसर option है immunization जो की है प्रती रक्षा तीसर option है free midday meal यानि आप सभी को पता है इसके बारे में midday meal के बारे में और nutrition counseling यानि portion parameters इसका सही उत्तर क्या होगा कौन सा option सही है इसका सही answer होगा option number three यानि free midday meal यानि it is not a part of the provisions of health services ये स्व स्वास्त से वहाओं के प्रावधानों का हिसा नहीं है तो यहाँ पर question था नहीं है तो सायुत्तर होगा option number three आगे बढ़ते हैं हमारे second question के साथ second question आपके screen पे है which one of the following is not unnecessary for a model school health program model school स्वास्त कारिकरम के लिए निमनलिकित में से कौन सा एक आवश्यक नहीं है पहला option है safe environment in school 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 में परिया वरन बचाओं दूसरा option है nutrition services portion सेवा तीसरा option है community songs समुदाइक गीत चौथा option है physical education यानी सारे लिक सिक्षा सही answer इसका क्या होगा what is the right answer इस question का सही answer होगा option number three जो की है community songs जो की है समुदाइक गीत सो तीसरा number option बिलकुल सही है आगे बढ़ते हैं हमारे तीसरे प्रशने के साथ तीसरा प्रशन आप सभी की screen पे है निमनलिकित में से कौन एक अच्छे नागरी की अनिवार्य विक्स इ आई तीसरा option है well dressed अच्छी तरीके से कपड़े पहनना चौथा option है केरिंग यानि की देख भाल इसका सही उत्तर क्या होगा which option is correct आप सभी comment में बताएं सही answer होगा इसका option number three जो की है well dressed यानि अच्छी तरीके से कपड़े पहनना ये एक अच्छे नागरी की अनिवार्य वि रखता है which one of the following can be a cause of injury in the stairs सही answer जिसका क्या होगा पहला option है high steps यानि ऊचे कदम दूसरा option है firm railing on the sides यानि पॉक्षो पर फर्म रेलिंग फर्शो पर फर्म रेलिंग तीसरा option है no running on the stairs सीडियो पर नहीं चलना और चौथा सीडियो पर दौडना नहीं चाहिए और चौथा option है rams for the children with special needs यानि विशेस आवशक्ता वालों बच्चों के साथ ramp तो इसका सही answer क्या होगा सही answer होगा इसका option number one जो की है उचे कदम यानि high steps option number one is the right answer तो ये पहला option है ये बिलकुल सही है आगे बढ़ते हैं हमारे एगले प्रशन के साथ which one of the following can help to avoid free accidents इसका सही answer क्या होगा which one of the following can help to avoid free accidents निमने लिखित में से कौन सा दुरघटराओं से बचने में मदत करेगा इसका सही answer क्या होगा सही answer इसका होगा inflammable articles यानि जोलन शील लेक दूसरा option है running fast तेजी से दोड़ना तीसरा option है high steps उचे कदम चौथा option is smoke detectors धूम्र इसका सही answer क्या होगा आप सभी comment box ने बताईए which option is correct सही answer होगा इसका inflammable articles यानि जोलन शील लेक जो कि आपको बताते हैं कि दूर घटना यहाँ पे तीखा मोड है और यहाँ पे खाई है यहाँ पे आपको नहीं मोड़ना है यहाँ पे danger है इन सभी चीजों के बारे में ये articles आपको बताते हैं चलते हैं हमारे अगले प्रस्णिकी ओर जो की है injuries in the playground can be reduced if children आपको सही विकल को चुनना है choose the correct option खेल के मैदान में चोटो को कम किया जा सकता है अगर बच्चे do running at a faster speed यानि तीज गटी से डौड़े दूसरा option है remain closer to the swings जो की है जूले की करीब रहें तीसर option है do not carry pointed objects नुकीली वस्तुओं को ना ले जाएं चौथा option है do not listen to others यानि दूसरों की बात ना सुने इसका सही answer क्या होगा इसका सही answer होगा option number 3 जो की है do not carry pointed objects यानि नुकीली वस्तुओं को ना ले जाएं सो तीसरा option बिलकुल सही है third option is correct चलते है हमारे अगले प्रशनी की और अगला प्रशन है question number 7 which one of the following is most dangerous at home ने हमने लिखे तवे से कौन सा घर पर सबसे खतरनाक है यहाँ पे सबसे खतरनाक के बारे में आपसे पूचा है पहला option है keeping a gas cylinder gas cylinder रखना दूसरा option है keeping kerosene oil in bottle bottle में मित petrol में petrol रखना और चौथा option है keeping fire extinguishers at home घर में अगनी शामक यंतर रखना सही उत्तर इसका क्या होगा सही उत्तर होगा keeping petrol in bottles यानि option number 3 बिलकुल सही है यह सबसे खतरनाक है कि आप घर पे petrol में बोतलो को रखें यह खतरनाक हो सकता है और आपको नुकसान पहुंचा सकता है स्कूल में होने वाली सबसे आम दुर घटना है पहला option है fire यानि आग लगना दूसरा option है stampede भगदर तीसरा option है fall गिरना चौथा option है elective sock विद्यूत की जटका सायुत्तर क्या होगा इसमें सबसे आम क्या होता है सबसे आम होता है fall यानि गिरना बच्चे सीडियों पर है जो की स्कूल में होते हैं आगे बढ़ते हैं हमारे प्रशन की और जो की है प्रशन नमबर नौ question नमबर नाइन which one of the following measure should not be adopted in case of an earthquake भुकंप के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा उपाय नहीं अपनाया जाना चाहिए पहला option है do not panic यानि घवराओं मत दूसरा option है come out of the class and gather in the ground कप्षा से बाहर आएं और मैदान में खट्टा हो तीसरा option है shout for help मदद के लिए चिल्लाओ चौथा option है if trapped take shelter under some table or desk अगर आप फस चुके है तो किसी जाल या मेज के नीचे सरन ले तो यह होगा आपका चारों option इसका सही answer क्या होगा सही answer होगा इसका option number three जो की है shout for help यानि मदद के लिए चिल्लाओं तो अगर कभी भुकंप आए तो इसमें से आप भुकंप आए तो आपको बचना चाहिए ना की मदद के लिए आप चिलना है चलते हैं हमारे अगले प्रशन की और अगला प्रशन आपके स्क्रीन पे है which one of the following is not a principle of first aid निम्नलिकित में से कौन सा पहला यानि पहले aid का प्रिंस सिध्धान्त नहीं है first aid का सिध्धान्त नहीं है पहला option है do not crowd around the injured person घायल वैक्ती के आसपास भीड़ ना करें दूसरा option है allow fresh air to come in जो शुद्ध हवा है उसे अंदर आने दे तीसरा option है a trained person should do the first aid यानी एक प्रशिक्षित वैक्ती को प्राथमिक उप्चार करना चाहिए चौथा option है call the doctor and wait for him or her doctor को बुलाएं और उसका इंतिजार करें साह यह उत्तर होगा option number 4 यानी call the doctor and wait for him or her चौधा नंबर प्रश्न बिल्कुल सही है देखिए जब परिक्षा में आपके प्रश्ना है तो इस चीज़ का ध्यान रखी किस प्रश्न में not है क्योंकि यह आप ज्यादा गलती करते हैं और यह हमेशा देखा भी गया है तो प्रश् से कि तेज ट्यूब गिल्ड जो की है जिस पे आप सभी के राज्यों के यानी की जितने भी राज्ये हैं जिन भी राज्यों में टेट की परिक्षा होती यानी सिक्षक पातरता परिक्षा होती है उसके लिए आप सभी हमें follow कीजिए अभी फिलहाल हमने राजस्थान और के साथ प्रेश में अबलोड किया है अगर आप बिहार के स्चाहते हैं उस्तरक्रदेश के स्चाहते थाकर इए और तो आप हमारे इस गिल्ड盼 पर जाईए और आप इन दोनों courses में से किसी भी वीडियो में comment कीजिए कि sir हमें परदेश के हमारे सिक्षकों ने किया कि sir हमें राजस्थान की video तो आपको भी अगर अपने राश्य के टेट परिक्षाओं के लिए तो आप की जारी है तो आने वाला समय काफी सुनहरा है आप सभी के लिए तो आप से मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें अपने अपने शोशल मीडिया प्लैटफॉर्म पे धन्यवाद जय हिंद लॉंग लेव एंडिया